सुप्रभात Goenkans, कक्षा चार के विद्यार्थियों। बच्चों, आपका आपकी हिंदी की कक्षा में बहुत बहुत स्वागत है। Goenkans, हम पढ़ रहे हैं पाठ सत्रह, मुहावरे। तो बच्चों, आज हम इसका कुछ बुक वर्क करेंगे। आप निकालिए अपनी किताब व्याकरण की और बुक वर्क करेंगे हम पेज नंबर इक्यासी का। यहाँ पर तीसरा है, नीचे कुछ मुहावरों के अर्थ दिए हुए हैं, सही अर्थ पर सही का निशान लगाना है आपको बच्चों, ठीक है। पहला है हमारा गांठ बांधना। आपको चूज करना है, छांटना है इसमें से कि ये वाला ठीक है या ये वाला ठीक है। गांठ बांधना, रस्सी में गांठ मारना, अच्छी तरह याद रखना। तो इसका ऑप्शन दूसरा वाला ऑप्शन इसका ठीक है, अच्छी तरह याद रखना, गांठ बांधना, अच्छी तरह याद रखना। नाक रखना, सुंदर नाक होना या मान रखना। तो नाक रखना हमने पहले भी पढ़ चुके हैं, इसका मतलब होता है मान रखना। ग है हमारा दांत दिखाना, व्यर्थ में हंसना, मुंह खोलना। तो यहाँ पर हम टिक का निशान लगाएंगे किस पे, व्यर्थ में हंसना, यानी कि सिर्फ दांत दिखाते हैं, व्यर्थ में हंसते हैं। तो आगे हम पढ़ते हैं बच्चों, घ है हमारा चूड़ियाँ पहनना। तो इसका हम अर्थ ढूंढेंगे, हाथों में चूड़ी पहनना या दूसरा वाला है कायर बनना, चूड़ियाँ पहनना यानी कि कायर बनना। अब है अंगा वाला पैर चूमना। पैर चूमने का मुहावरे का अर्थ क्या है, पाँव छूना या खुशामद करना। यहाँ पर आएगा हमारा खुशामद करना। अब देखिए चौथा बच्चों, चौथा हम करेंगे अब। यहाँ पर आप देखिए नीचे कुछ मुहावरों के अर्थ दिए हुए हैं, उसमें आपको क्या करना है, पहले तो मुहावरा दिया हुआ है उसका अर्थ भी लिखना है और वाक्यों में इसका प्रयोग भी करना है, जैसे हमने पिछली कक्षाओं में कर चुके हैं। तो यहाँ पर पहला है हमारा डींग मारना। सबसे पहले हमें इस मुहावरे का अर्थ पता होना चाहिए। डींग मारना, अधिक बढ़ चढ़कर बातें करना। फिर हम इसका वाक्यों में प्रयोग करेंगे। माहिरा सिर्फ अपने दोस्तों के साथ डींगे मारती रहती है। तो हो गया इसका वाक्यों में प्रयोग। अब देखेंगे हम दूसरा, आँख का तारा। आँख का तारा का अर्थ क्या है, बहुत प्यारा। राहुल अपने माता पिता अपने पिताजी के आँखों का तारा है। अब देखिए गै, सिर चढ़ाना, लाड प्यार से बिगाड़ देना। सोनिया ने अपने बच्चों को सिर पर चढ़ा रखा है। ठीक है बच्चों, अब है आनाकानी करना, ना करने के लिए बहाना बनाना, ठीक है, आनाकानी करना। राहुल अपनी गाड़ी देने के लिए आनाकानी कर रहा है। मन हारना, हिम्मत हारना। मन हारना कायरता की निशानी है। ठीक है बच्चों, ये था हमारा कुछ वाक्यों में प्रयोग और अपना बुक वर्क जो हमने आज कंप्लीट कर लिया। Goenkans, आप ये वाला बुक वर्क अपनी नो अपनी बुक पे कंप्लीट कर लिएगा। ठीक है बच्चों, जब तक के लिए खुदा हाफिज़। अगली कक्षा में हम फिर से मिलेंगे। खुदा हाफिज़।